नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Khabar, मैं हूं आपके साथ पूजा झा। चलिए एक नजर डालते हैं यूपी की कुछ बड़ी खबरों पर। पिछले दिनों यूपी के संभल में दिन दहाड़े हुई लूट और डकैती की घटना के बाद पुलिस अब एक्शन अवतार में नजर आ रही है। दरअसल बीती रात कोतवाली गुन्नौर इलाके के ग्राम इसमपुर के जंगलों में पुलिस ने एनकाउंटर के दौरान 25,000 के एक इनामी बदमाश को मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार कर लिया। वहीं इस मुठभेड़ के दौरान कोतवाल समेत 2 पुलिसकर्मी भी घायल हो गए, जिनको इलाज के लिए अस्पताल लाया गया। बताया जा रहा है कि मौका वारदात से पुलिस ने लूट की एक स्कॉर्पियो गाड़ी, एक तमंचा और 5 जिंदा कारतूस बरामद किए हैं। वहीं पुलिस की इस कामयाबी के लिए पुलिस अधीक्षक यमुना प्रसाद ने उनकी टीम को इनाम देने की घोषणा भी की है। बागपत के निरोजपुर गांव में रहस्यमयी बुखार ग्रामीणों के खौफ की वजह बना हुआ है। इस बुखार का नाम सुनने के लिए गांव के लोग तरस गए हैं, लेकिन ये बुखार एक एक करके गांव के 6 लोगों की जान ले चुका है। मरने वालों में 3 बच्चे और 3 लोग शामिल हैं। वहीं इन मौत के बाद अब स्वास्थ्य विभाग नींद से जागा है। अब गांव में कैंप लगाए जा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम गांव के चक्कर लगा रही है। एंटी लार्वा का छिड़काव भी कराया जा रहा है। बुखार की स्थिति को साफ करने की पूरी कोशिश की जा रही है। हालांकि इस बारे में जब हमने बागपत सीएमओ से बात की तो उन्होंने अपनी खामियों का ठीकरा झोलाछाप डॉक्टर्स पर फोड़ दिया और ये भी कह दिया कि अब हालात सामान्य हैं। मऊ जनपद में चिरैया कोट थाना इलाके के कस्बे में उस समय हड़कंप और अफरा तफरी का माहौल हो गया जब एक महिला एक 3 साल के बच्चे को चुराकर गायब हो गई। बच्चा चोरी होने का मामला संज्ञान में आते ही लोग सकते में आ गए और आनन फानन में इसकी शिकायत स्थानीय थाने में की। वहीं जब पुलिस ने जांच के दौरान एक दुकान पर लगे सीसीटीवी कैमरे की जांच की तो उसमें एक महिला बच्चे को ले जाती दिखी, जिसके आधार पर पुलिस बच्चा चोरी करने वाली महिला की तलाश करने में जुट गई है।
लगभग जो है 6:30 बजे के आसपास की घटना ये है। बच्चा अपने घर के सामने खेल रहा था। बच्चे की एक दादी भी घर के बाहर बैठी हुई थी और खेलते खेलते वो बच्चा गायब हो गया। आसपास फुटेज वगैरह खंगाला गया तो 6:30 बजे के लगभग जो है एक लेडीज बच्चे का हाथ पकड़े घर के सामने से जाते हुए खड़ी थी, जिसकी फुटेज उसकी मिली है। उसकी छानबीन की जा रही है, उसकी तलाश।
हसनपुर तहसील इलाके के एक गांव के पूर्व माध्यमिक विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों को निःशुल्क स्कूली जूते वितरण किए गए। ये वितरण ग्राम प्रधान वीर सिंह चौहान और नई विचार नई ऊर्जा फाउंडेशन के जरिए किया गया। वहीं इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में जिला पंचायत अध्यक्ष श्रीमती सरिता चौधरी और उनके पति भूपेंद्र सिंह मौजूद रहे। बताया जा रहा है कि नया विचार नई ऊर्जा फाउंडेशन की प्रेरणा से ही गांव प्रधान ने अपने गांव के स्कूल को अमरोहा का नंबर 1 स्कूल बनाने में लगे हैं।
इसके साथ ही स्कूल में सीसीटीवी कैमरे भी लगवाए गए हैं। उत्तर प्रदेश के अमरोहा जिले में 3 दिन से लापता एक युवक का शव ईख के खेत में मिलने से इलाके में सनसनी मच गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया। मृतक के परिजनों का कहना है कि युवक 3 दिन से लापता था। साथ ही परिजनों ने युवक की हत्या का आरोप गांव के ही युवकों पर लगाया है। वहीं मौके पर मौजूद एसपी विपिन टांडा ने परिजनों की तहरीर पर कार्रवाई करने की बात कही है।
थाना हसनपुर में एक युवक की लाश मिली है गन्ने के खेत में, जिसमें कि कुछ संदिग्ध बताए जा रहे हैं घर वालों द्वारा। अभी इसमें पोस्टमार्टम करवाकर आगे कार्रवाई की जा रही है। जो भी घर वालों के आरोप होंगे, जो तहरीर होगी, उसके अनुसार मुकदमे में बढ़ोतरी कर कार्रवाई की जाएगी।
खबरों में फिलहाल इतना ही। बाकी की तमाम बड़ी खबरों से जुड़ने के लिए देखते रहिए Live Khabar.